ये बारिश का मौसम, काश इस बारिश के मौसम में मिल जाए गरम गरम पकौड़े और चाय। तो देर किस बात की है दोस्तों, चलिए बनाते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूँ PRATIMA और आपका स्वागत करती हूँ मेरे चैनल PRATIMA'S PARI KITCHEN में। दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही tasty and crispy corn pakode की रेसिपी लेकर आई हूँ। इस बारिश के मौसम में अधिकतर लोग पकौड़े बनाकर खाते हैं और इन पकौड़ों का तरीका इतना इजी है कि बार बार आप इन्हें बनाकर खाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन दबाना ना भूलें। कॉर्न पकौड़ा बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए, आइए वो देख लेते हैं। कॉर्न पकौड़ा बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा कॉर्न, दो मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज, एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट, चार से पाँच बारीक कटी हुई हरी मिर्च, एक कटोरी के करीब बेसन, हाफ कटोरी चावल का आटा, आधा चम्मच सौंफ, एक चम्मच के करीब साबुत धनिया, एक चम्मच हल्दी, चिली फ्लेक्स, नमक, हरी धनिया और पकौड़ों को फ्राई करने के लिए कुकिंग ऑयल लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कॉर्न की सीड्स निकालेंगे। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने फ्रेश कॉर्न लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर फ्रोज़न कॉर्न का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस कॉर्न से या तो इस तरह से एक एक करके कॉर्न सीड्स निकाल लेंगे, या फिर मैं आपको एक बहुत ही इजी तरीका बताती हूँ। इस तरह से नाइफ से कॉर्न सीड्स को निकाल लेंगे। ये देखिए, ये देखिए मैंने सारे कॉर्न सीड्स निकाल लिया है। तो है ना ये बिल्कुल इजी तरीका। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज, हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, बेसन, चावल का आटा, हल्दी पाउडर, चिली फ्लेक्स, साबुत धनिया। इसको इस तरह से हाथों पर लेंगे और अच्छे से क्रश करके डालेंगे और साथ ही साथ ऐड करेंगे सौंफ और स्वाद के अनुसार नमक भी डाल देते हैं। तो चलिए लास्ट में डाल देते हैं खूब सारी हरी धनिया। अब इन सभी चीज़ों को थोड़ा सा मिक्स कर देंगे जिससे कि सभी चीज़ें आपस में मिल जाएं। दोस्तों, यहाँ पर ये ध्यान देना ज़रूरी है कि हम इसमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, क्योंकि प्याज ऑलरेडी पानी छोड़ती है, तो हम इसमें पानी नहीं डालेंगे। बस इतना ही हमें मिक्स करना है और 10 मिनट के लिए इसे कवर करके रख देंगे। तो चलिए तब तक कि हम गैस ऑन करके कढ़ाई में ऑयल डाल लेते हैं और ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो ये देखिए 10 मिनट बाद प्याज ने भी अपना काम कर दिया है।
अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप इस तरह से पकौड़े बनाएंगे तो पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे और अगर आप इसमें पानी का यूज़ कर देंगे तो पकौड़े क्रिस्पी नहीं बनेंगे, पकौड़े बहुत ही सॉगी हो जाएंगे। ये देखिए, पकौड़े बनाने के लिए मिक्स रेडी है। ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब इन कॉर्न पकौड़ों को हमें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। बस थोड़ा-थोड़ा सा मिक्स लेकर इसे रफली डालते जाएंगे फ्राई होने के लिए। थोड़ी देर बाद इन्हें पलट देंगे जिससे कि दूसरी तरफ से भी अच्छे से फ्राई हो जाए और इसी तरह से पलट पलट कर अच्छे से इन्हें फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, कॉर्न पकौड़े गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। तो चलिए अब इन्हें निकाल लेते हैं। और इसी तरह से सेकेंड बैच भी रेडी कर लेंगे। तो ये लीजिए दोस्तों, गर्मा गर्म क्रिस्पी क्रिस्पी कॉर्न पकौड़े बनकर के बिल्कुल तैयार हो गए हैं। आप इन्हें अपनी मनपसंद सॉस या चटनी के साथ सर्व कीजिए और अपनी फैमिली के साथ मज़े से चाय के साथ खाइए और इस बारिश के मौसम को एंजॉय कीजिए। और आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और PRATIMA'S PARI KITCHEN को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye bye.